नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आप लोगों को एक ऐसे जलीय फर्न के बारे में बताने वाले हैं जो कि काफ़ी फ़ायदे वाला है और बड़ी चीप टेक्नोलॉजी है। इसमें इसको लगाने में बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आता। आप हमारे पीछे देख रहे हैं Azolla है, एक पौंड में हमने इसको तैयार कर लिया है, अभी एक और तैयार कर रहे हैं। तो अभी इसका हम प्रोसेस आपको बताएंगे कि कैसे किया जाता है, लेकिन उससे पहले आप जान लीजिए Azolla क्या है, इसके क्या महत्व है, आप इसको Azolla को अपने यहाँ क्यों करेंगे। Azolla जो है इसमें न्यूट्रिएंट बहुत ढेर सारे पाए जाते हैं, जैसे अमीनो एसिड वगैरह हो गए, विटामिन्स हो गए, प्रोटीन तो इसमें थर्टी परसेंट के लगभग पाया जाता है। इससे अगर आप अपने जानवरों को खिलाते हैं, जैसे गाय भैंस वगैरह हो गई, मुर्गियों को खिलाते हैं, पिगरी हो गई, गोट हो गया, फिश हो गया, तो इन सब में जैसे गाय भैंस को खिलाएंगे तो दूध की मात्रा बढ़ती है। और मुर्गियों को खिलाते हैं जो अंडे देने वाली हैं, layers मुर्गियां होती हैं वो अंडे ज़्यादा देती हैं, और जो ब्रॉयलर मुर्गे होते हैं उनका वेट तेज़ी के साथ बढ़ता है। वेट तो बढ़ता है लेकिन उसमें ये Azolla खिलाने से उनका वज़न तेज़ी के साथ बढ़ता है। और बकरियों में भी काफ़ी फ़ायदे होते हैं, मतलब एक तरीके से ये सुपर फूड है, आइडल फूड बोल सकते हैं हम इसको, Azolla को। और Azolla बहुत ही आसानी से किया जाता है, इसकी टेक्निक हम ये बताने वाले हैं। और Azolla एक नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम भी करता है। अगर आप अपने धान के खेत में इसको डाल देते हैं, ये दो तरीके से लगाया जाता है, या तो धान को लगाने से पहले आप अपने खेत में डालें, या फिर आप धान लगा दिए हैं तो उसके दस दिन बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं खेत में। इसको लगाने के क्या फ़ायदे हैं कि आपको धान में पानी ज़्यादा नहीं भरना पड़ेगा, वाटर इवोपरेशन जो होता है वो रोकता है, ये पूरा एक लेयर बना लेता है। आप यहाँ देखेंगे कि एक पूरी हरी चद्दर जैसी बन गई है, तो वो उसको रोकता है वाटर इवापोरेशन को। और जो सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है उसको भी बढ़ाता है। और साथ में ये weed management भी करता है, जैसे कुछ सर्टेन वीड्स हो गए तो उनको ये उगने से रोकता है, क्योंकि ये लाइट प्रूफ एक चद्दर जैसा बनाता है, इसके नीचे लाइट कम जा पाती है, जाती है बट कम जा पाती है। जैसे कुछ ऐसे खरपतवार होते हैं जो हो जाते हैं उनकी भी ये कम करता है, और सॉइल की फर्टिलिटी भी बढ़ाता है। तो इसके ढेर सारे फ़ायदे हैं। और ये बस आप इसको डाल दीजिए, इसको बस थोड़ा सा पानी चाहिए होता है, कम से कम चार सेंटीमीटर इसका गहरा पानी हो, उसमें अच्छे से इसकी ग्रोथ होती है। तो टेम्परेचर की बात करें तो ये ट्वेंटी डिग्री से थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस के बीच ये अच्छे से ग्रो होता है। Azolla की छः प्रजातियाँ होती हैं, जो अपने भारत में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है वो पिनाटा है। तो हमारे पास भी ये पिनाटा वैरायटी है। तो अभी हम लोग इसका कर रहे हैं और हमने एक रीडिंग शुरू की है अपने बायोवेद कॉलेज में। कुछ गायें हैं, उनको हम Azolla खिला के देख रहे हैं कि वो अभी कितना दूध दे रही हैं Azolla खाने के पहले, और जब हम Azolla खिलाना शुरू करेंगे तो उसके बाद वो कितना दूध का प्रोडक्शन करती हैं, वो कितना होता है, ये हम भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो अब जहाँ ये सारी चीज़ें तो हो गई, Azolla कैसे है, क्या है, Azolla के फ़ायदे, अब आप कैसे करेंगे तो वो हम आपको दिखाएंगे। तो चलिए फिर आपको आगे की प्रोसेस बताते हैं।
तो सबसे पहले आपको एक गड्ढा तैयार करना होगा। गड्ढा कहाँ तैयार करेंगे? जहाँ आपके वाटर का सोर्स अच्छा हो, पानी आप अच्छे से वहाँ पे उपलब्ध करा पाएँ। और ध्यान देने वाली बात है कि Azolla जो होता है ग्रोइंग कंडीशन उसकी ज़्यादा धूप नहीं चाहिए। वो सब ट्रॉपिकल रीजन का ये फर्न है। फर्न क्या होता है पहले ये समझ लीजिए कि जो हमारे ऐसे पौधे हो, पेड़ हो, जो कि जिसमें फल ना लगता हो, फूल ना आता हो, केवल उसमें शाखाएँ हों, पत्तियाँ हों। वा ये एक्वेटिक फर्न है तो ये जल में रहता है, केवल पत्तियाँ होती हैं, जड़ होता है। तो इस तरीके से तो इसको कम धूप चाहिए, जैसे 25 से 50 फ़ीसदी इसको धूप चाहिए होती है। अगर आप कहीं खेत वगैरह में कर रहे हैं तो फिर आप यूज़ करना पड़ेगा। ग्रीन हाउस के जो पर्दे आते हैं वो उसको आप यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप किसी पौधे के अगल बगल लगाए जहां आपको थोड़े समय के लिए धूप आए, फिर वो धूप वहां से चली जाए। और ध्यान देने वाली बात यह है कि गड्ढे में खरपतवार नहीं होना चाहिए, पत्तियां वगैरह जो गिरती हैं उसको साफ़ करते रहना चाहिए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि गड्ढे को पहले तैयार करते हैं। हमारा गड्ढा पहले से तैयार था क्योंकि छः महीने बाद उसकी मिट्टी चेंज कर दी जाती है, तो वही हमने चेंज कर रहे हैं। गड्ढे को अच्छे से साफ़ करके जो नीचे का फर्श है अच्छे से क्लीन हो, नीचे पत्थर वगैरह ना हो, कहीं आप पन्नी फैलाएं तो वो आ, आपकी पन्नी पंक्चर हो जाए। इस तरीके से गड्ढा तैयार कर लेने के बाद उसमें पॉलीथीन बिछाते हैं। अब पॉलीथीन बिछा लिए हैं जब, तो ध्यान रखना होता है पॉलीथीन के नीचे कोई कंकड़ पत्थर ना हो कि पॉली जो पॉलीथीन हमारी फट जाए। अब हम इसमें मिट्टी डालेंगे। मिट्टी जो है एक इंच मोटी, एक इंच मोटी इस पर मिट्टी की परत फैलाते हैं, और ताकि जो है हमारा उसमें पन्नी दिखेगी नहीं, और बस इतना ही मिट्टी बहुत पर्याप्त है। और उसके बाद हम उसमें गोबर का घोल बना के डालेंगे। पाँच किलो गाय का गोबर जो है उसको घोल के इसमें मिक्स करेंगे। अब जो है हम इसमें गोबर का घोल बना के डाल देते हैं और दो दिन बाद इसको इसमें हम Azolla का कल्चर डालेंगे। दो दिन तक इसको इसी तरीके से रहने देते हैं। और अभी इसको जो है हम अच्छे से लकड़ी की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर जो नीचे की गंदगी वगैरह होती है वो ऊपर आ जाती है, तो हम उसको छान के बाहर फेंक देते हैं। और उसमें जैसे Azolla हमारा यहाँ तैयार हो गया तो इसमें से थोड़ा Azolla लेके उसमें हम डाल देंगे। तो इस तरीके से आप अपना ये तैयार कर लेंगे। उसके बाद होता है कि कुछ लोग इसमें सुपर सल्फेट फास्फेट डालते हैं 200 ग्राम के लगभग, 150 से 200 ग्राम। और एक बात और बताएं, इसमें हमने सुपर सल्फेट फास्फेट जो है उसका यूज़ नहीं किया है, केवल गोबर है और मिट्टी है, बस इसी से हमने किया है। किसी भी तरीके का जो एसएसपी होता है वो नहीं डाला है। और इसमें हम एसएसपी भी डाल के देखेंगे और एक में गोबर डाल के देखेंगे कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है, क्या उनकी ग्रोथ में कुछ डिफरेंस आता है या फिर उनके जो जल्दी बढ़ने में और उनके न्यूट्रिएंट में कैसे दिखते हैं, ये सारी चीज़ें देखेंगे। तो हर हफ्ते आप एक किलो गोबर इतने बड़े गड्ढे में, जितना बड़ा हमारा है चौबीस स्क्वायर फीट का, तो इसमें एक किलो गोबर एक हफ्ते में आप डाल सकते हैं, तो आपका प्रोडक्शन अच्छा होगा और आप पर डे एक किलो Azolla जो है निकाल पाएंगे अपने जानवरों के लिए खिलाने के लिए, और इसका मल्टीप्लाई होता रहेगा। और हाँ, आपको एक चीज़ और बता दें, आपका जो पानी का लेवल होगा वो चार सेंटीमीटर कम से कम होना चाहिए, सेंटीमीटर नहीं सॉरी, चार इंच कम से कम होना चाहिए, अधिक से अधिक दस से पंद्रह इंच होना चाहिए। तो इतने में आपका Azolla अच्छे से ग्रो होगा। ज़्यादा पानी रहेगा तो भी Azolla कम, वृद्धि कम होती है, क्योंकि नीचे से उसका जो मिट्टी है और न्यूट्रिएंट है वो मिल नहीं पाते, इसलिए पानी का लेवल इसी के बीच में रखना है। और पानी का जो पीएच होता है वो पाँच से सात के बीच में होना चाहिए। और अगर आपको कोई और क्वेश्चन वगैरह हो तो आप हमसे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। आप हमारे इंस्टाग्राम आईडी ये जो आपको दिख रही है इस पर आप हमको फॉलो कर लीजिए, वहाँ भी आप हमसे बातें कर सकते हैं। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, काफ़ी अच्छा लगता है। और बहुत से लोग तो अभी कॉल भी करते हैं तो और अच्छा लगता है कि लोग कॉल करते हैं, बताते हैं अपने एक्सपीरियंस कैसा उनका मेरा वीडियो लगा। तो फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।